गूद्ट मॉर्निंग स्टूडेन्ट ओफ क्लास टेंथ हैं। लास्ट टेंट पर हम क्या पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर 3 जिसका नाम है मैटल और नॉन मैटल्स ठीक है। तो हम लोगों ने बात की थी कि मैटल्स और नॉन मैटल्स किसके पार्ट हैं। Metals and Non-Metals, Elements के पार्ट है, यानि कि Elements थ्री टाइप के होते हैं, Metals, Non-Metals and Metaloids, लेकिन चैप्टर में हम लोग मेटल और Non-Metals के बारे में ज्यादा डिस्कुस करेंगे, क्योंकि इस चैप्टर का नाम ही Metals and Non-Metals है, ठीक है, तो Elements को थ्री पार्ट में डिवाइट किया ग Chemical Reaction की ठीक है, यह सब होते हैं, Elements, Elements को हमने थ्री टाइप में डिवाइट किया है, Metals, Non-Metals and Metaloids, अब हम बात करेंगे Metals की, कि Metals क्या होते हैं, चैप्टर का जो स्टार्टिंग है Metals से, थोड़ा सा हम डिस्कुस करते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है, In Class 9th, You have learnt about various elements, Class 9 में आप बहुत सरे elements के बारे में पढ़ चुके हो, You have seen that elements can be classified, Elements के बारे में हम पढ़ चुके हैं, कि इसको त्री पार्ट में डिवाइट किया गया है, Metal or Non-Metal and Metaloids, Metals क्या होते हैं, हमने चैप्टर 1 में पढ़ा था, कि Metals क्या होते हैं, जो Elements, वो Elements, जो अपने में से, Electron को निकाल कर, अपने उपर Positive Ions ले आएं, उनको क्या बोलते हैं, Metals बोलते हैं, यह Definition हम लोग Chapter 1 में पढ़ चुके हैं, The Elements which form Positive Ion by Losing Electron, are called Metals, यानि कि वो Elements, जो अपने में से, Electron को निकाल दें, और अपने उपर, जब Electron को निकाल देंगी, तो Electron Negative Charge होता है, तो Negative Charge को उन पर क्या आजाएगा, Positive Ion आजाएगा, ठीक है, उसको बोलते है Metal, और Metals के Example हैं, जैसे Copper, Iron, Aluminium, Sodium, ETC, ठीक है, अब Metal अपने में से Electron निकालते क्यों है, क्योंकि वो अपने में से, एक Electron को अगर निकाल देंगे, तो वो Stable हो जाएगे, ठीक है, यानि कि Outermost Shell में 11 नमबर पर, तो इसका मतलब उसके पास Electron कितने हैं, 11 Electron, ठीक है, अब Electron Configuration करेंगे हम Sodium का, तो Sodium का Electron Configuration करने पर क्या होता है, 1S2, 2S2, 2P6, 3S1, ठीक है, Electron Configuration क्या होता है, Sodium का 1S2, 2S2, 2P6, 3S1, तो 3S1, यानि कि 3S वाली क्लास में से, अगर 1 Electron निकाल देगा, तो 2 2S वाली क्लास में कितना बचेगा, उसके पास, मैंने क्या बोला था, 1S2, 2S2, 2P6, तो 2S वाली क्लास में क्या बचेगा, उसके पास, 2S2 और 2P6, अब 2S2 और 2P6 एड़ हो जाएंगे, तो उसके पास कितने Electron बचे, 8, जब उसने 3S1 को अपने में से निकाल दिया, तो 2P क 8 बनाने के लिए ही, वो 3S में से Electron निकाल रहा है, और 8 बन गया, तो इसका मतलब वो क्या हो गया, इस्टेबल हो गया, तो यानि कि जब Na, यानि कि sodium की बात करें, तो वो अपने में से 1 Electron को निकाल कर, क्या हो जाता है, 8 Electron बचा लेता है, और जब वो 1 Electron को निकाल लेगा तो उस पर कौन सा चार्ज आ जागा, Na positive charge, और Na positive charge का मतलब क्या हो गया, वो metal हो गया, ठीक है, तो हमने क्या बात कि metal क्या होते हैं, ओके students, I hope you will understand, think of, आगे क्या लिखा हुए, think of some uses of metals and non-metals in your daily life, इस chapter में क्या पढ़ेंगे, कि metal और non-metal के use को पढ़ेंगे, हमने अभी यह देखा था कि metal होते क्या है, metal वो होते हैं, जो अपने में से एक electron को निकाल कर अपने उपर positive charge ले आए, उनको क्या बोलते हैं, metal, और वो ऐसा करते क्यों है, ताकि वो क्या हो जाए, stable हो जाए, ठीक है, अब हम इस chapter में क्या-क्या पढ़ेंगे, metal or non-metal के use पढ़ेंगे, what properties do you think of while categorizing elements as metal or non-metal, तो क्या-क्या property है, जिसमें से अगर हमारे सामने कोई element हमको बता दे, जैसे gold बता दिया, तो metal है या non-metal है, हम किस property के base पर, किस physical structure के base पर उसको पहचारेंगे, कि यह क्या है, metal है या non-metal है, how are these properties related to uses of these elements, इनकी properties के बारे में पढ़ेंगे, let us look some these properties in detail, तो इनकी property है, कुछ detail में पढ़ेंगे, ठीक है, तो हमने पढ़ा physical properties, सबसे पहले हम बात करेंगे, metals की, metals की physical properties क्या होती है, ठीक है, तो first है, the easiest way to start grouping substance is by comparing their physical properties, let us study this with the help of the following activities, the easiest way to start grouping substance is by comparing their physical properties, सबसे easy way क्या होता है, कि भई, physical property के base पर उसको क्या करें, हम लोग अलग-अलग करें, ठीक है, कैसे compare करें, कि यह metal है या non-metal है, इसके लिए हम लोग नीचे कुछ activity दी हुई है, वो करेंगे, for performing activities, 3.1 and 2, 3.6, collect the samples of following metals, जैसे कि iron, copper, aluminium, magnesium, sodium, lead, zinc and any other metals that is easily available, जो metal है, easily available हो सकते हैं, उनको collect करना है, अब 3.1 में क्या बोल रहा है, 3.1 और 3.2, next जो activity है, उसके base पर बोला है, 3.1 है, टेक सम, इसमें बोला था कि यह जो easily available हो जाए, आपके पास metal, iron, copper, aluminium and magnesium, note the appreciations of each sample, इनका sample लेंगे, clean the surface of each sample by rubbing them with the sand paper and note their appreciations again, तो इनको clean करेंगे और दुबारा इनका note करेंगे, metals in their pure state, अब metal जो होंगे, वो कैसे पता चलेगा, मतलब इनको sand paper से clean किया, रब किया, तो हम लोग देखेंगे कि इसकी structure कैसी है, metals in their pure state have a shining surface, तो metal जो होंगे, वो pure state में होंगे, shining होंगे, हमने पिछले chapter में बात की थी, metals are luster, यानि कि shining होते हैं, this property is called metallic cluster, तो इस property को क्या बोलते हैं, metallic cluster, यानि कि metals जो होते हैं, shining होते हैं, shining objects, और metal क्या होते हैं, जो अपने में से electro निकल कर अपने उपर क्या लेया हैं, positive iron, ductile होते हैं, यानि की thin wire में change किया जा सकता है, इनको, malleable होते हैं, sonorous होते हैं, यह सब हमने इसकी physical properties में ही देखा था, second activity क्या है, the small pieces of iron, copper, aluminium and magnesium, यह वाले paper, हमको small pieces लेने हैं, try to cut these metals with a sharp knife, और इनको cut करके देखना है knife से, and note of your observation, और इनको note करना है, hold a piece of sodium metal with a pair of tongues, sodium metals को एक tongue की help से लेना है, कोजन क्या है इसका, always handle sodium metal with care, इसको ध्यान से लेके जाना है, dry it too by pressing between the folds of filter paper, filter paper से इसको मतलब rub करना है, बिल्कुल सुखा लेना है, put it on a watch glass and try to cut it with a knife, और watch glass पर रखकर इसको knife से कट करना है, what do you observe, तुम लोग क्या observe करोगे, जब हम इसको cut करेंगे, तो हम लोग observe करेंगे कि metals are generally hard, जो metals होते हैं, वो generally hard होते हैं, hard मतलब की solid state में होते हैं, इनको cut करने पर metals क्या होते हैं, generally hard, तो हमने इसकी physical properties देखी बिटा, यह physical सही है, मतलब हम लोग इसकी बनावट देख रहे हैं, जब हमने 3.1 में क्या पढ़ा, जब हमने इसको sand paper से clean किया, तो यह कैसे हैं, shiner है, shining in objects हैं, ठीक है, pure state में हैं, metallic luster बोलते हैं, यानि कि metals are lusters, जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, second हमने topic देखा, तो metals are hard, metals क्या होते हैं, hard होते हैं, solid in state, solid होते हैं, क्योंकि इनको हम लोग क्या करते हैं, cut करते हैं, तो हम लोगों को पता चलते हैं, यह hard होते हैं, ठीक है, तो हमने इसकी 2 देखी, अभी 3.1 और 3.2, जो बुक में 3.6 तक दी हुए है, वो इसकी physical properties ही है, ठीक है, next properties हम next turn पर देखेंगे, आज मैंने आपको बताए कि metals होते क्या हैं, elements को 3 parts में divide क्या है, metal, non-metal and metalloids, metal क्या होते हैं, जो अपने में से electron को निकाल दे, बाहर, remove कर दे, यानि lose electron करके, positive ions अपने उपर ले आए, जैसे हम sodium की बात करें, तो sodium के पास total electron कितने होते हैं? 11, 11 electron होते हों, reference ही proton होते हैं, अपने मेंसे electron को lose कर दीता है जल्दी से क्यों कि हुआ कि इनका पाइदा है अगर ये अपने मेंसे electron lose कर दें तो After Muscle Shell में 8 electron अगर इसके पास हो जाएंगे, 8 electron होने पर ये क्या बना लेगा, positive ion बना लेगा जब electron lose करेगा निकालेगा तो outermost shell में अपने पास एक electron रखकर positive iron बना लेगा na plus हो जाएगा और na plus हो जाएगा तो क्या हो जाएगा यह stable हो जाएगा अपने आपको stable बनाने के लिए electron को क्या करते ही lose करते हैं तो metal की definition आपको समझ में आ गई होगी हम बात करेंगे कि metal जो इसकी physical properties के बारे में देख रहे होगे तो metals की first property क्या हो गई metals are luster ठीक है second properties की क्या हो गई कि हम लोग ने जब इनको sodium metal को हमने क्या किया knife से काटा तो यह क्या होगा hard होगा ठीक है तो इसको dry करके ही करना है ठीक है next 3.3 से लेके 3.6 तक हम इसकी physical properties को कल देखेंगे आज आपको इतना पढ़के देखना है thank you